नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले, शहर Nagpur कांग्रेस अध्यक्ष विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में तथा मध्य Nagpur के युवा नेता ब्लॉक 16 के अध्यक्ष मोतीराम मोहाड़ीकर के नेतृत्व में मध्य Nagpur में बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, बढ़ते ईंधन गैस सिलेंडर के खिलाफ जनजागरण रैली निकाली गई। महंगाई के खिलाफ इस रैली में असंख्य आम लोगों ने भाग लिया। मध्य Nagpur युवा नेता मोहाड़ीकर ने बताया कि बढ़ती महंगाई से आम जनता की कमर टूट गई है। बढ़ती महंगाई के चलते घर का निवारण करना, घर चलाना मुश्किल हो गया है। इस जनजागरण रैली में प्रमुख रूप से महाराष्ट्र कांग्रेस कमेटी के महासचिव अतुल कोटेचा, महाराष्ट्र कांग्रेस के सचिव हैदर अली दोसानी, नगर सेवक जुल्फेकार अहमद भुट्टो, माजी उप महापौर अण्णाजी राउत, महासचिव महेश श्रीवास, वरिष्ठ नेता रमन पैगवार, वरिष्ठ नेता पिंटू बागड़ी, गीता जलगांवकर, रमेश नीमजे, ताराचंद बारापात्रे, विजया ताजने, अनिल केसरवानी, ओम शर्मा, गोपाल पट्टम, ईश्वर घोराटकर, अशोक निखाड़े, अभय रणदीवे, बाबू दलाल, अफजल शाह, निजाम अंसारी, नरेश चौधरी, किशोर शिरपुरकर, अमर सिंह धौशेल, रवि हजारे, मुन्ना शिपाई, प्रवीण कामड़े, पुरुषोत्तम गौरकर, राहुल खापेकर, नितिन नांदगांवकर, प्रकाश लायसे, राजन कुंभारे, नीलकंठ पौनीकर, योगेश खापेकर, शेखर पौनीकर, प्रकाश कुंटे, आशा खोड़े, संजय टापरे, प्रहलाद सातपुते आदि सैकड़ों लोग इस जनजागरण रैली में शामिल हुए। संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज के 50वें आचार्य पदारोहण दिवस पर अहिंसा वाटिका, आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ऑक्सीजन जोन मालधक्का इतवारी में श्री दिगंबर जैन परिवार मंदिर ट्रस्ट एवं महिला मंडल के संयुक्त तत्वावधान में महाआरती एवं पूजन का आयोजन किया गया, जिसमें कार्यक्रम की अध्यक्षता शहर के महापौर दयाशंकर तिवारी ने की। प्रमुख अतिथि के तौर पर विधायकगण गिरीश व्यास तथा विकास कुंभारे उपस्थित थे। विशेष अतिथि के रूप में ट्रस्ट के अध्यक्ष दिनेश जैन, मंत्री शीतल जैन, संतोष जैन ठेकेदार, अनिल जैन VSR, Inderchand Jain, Arvind Jain, Mahendra Rupali, Rajni Jain, महिला मंडल की अध्यक्षा शकुन मिल्टन एवं चंदा जैन, समस्त महिला मंडल की सदस्याएं उपस्थित थी। महाआरती में मुख्य रूप से प्रशांत मानेकर जैन, अजय टक्का मोरे जैन, अतुल देसाई, दीपक जैन, दिनेश सावलकर, महेश कुकरेजा, राजू जैन, संजय जैन, नेताजी, अमन जैन, प्रफुल्ल मोदी, धनेंद्र जैन नेताजी आदि समाज के सभी पदाधिकारी, सदस्यगण एवं अहिंसा वाटिका के साथ सभी सहयोगी संस्था के पदाधिकारियों के साथ महिला मंडल की सभी सदस्याएं उपस्थित थी। आचार्य श्री जी के 50वें आचार्य पदारोहण दिवस पर 50 दीपक प्रज्वलित कर महाआरती की गई। महापौर दयाशंकर तिवारी ने अपने उद्बोधन पर आचार्य श्री के जीवनी पर प्रकाश डाला।
महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष एवं विधायक वजाहत मिर्जा एवं सदस्य जनाब हसनैन शाकिर के Nagpur आगमन पर मुतावली सदर जामा मस्जिद के अल्ताफ अहमद ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस अवसर पर महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव सैयद मुमताज, बाबू हिफ्जुर रहमान खान, हाजी अयूब शेर, मोहम्मद सेठ, मुस्तबा हसन, अकील अंसारी, मास्टर अता, छावनी मस्जिद कमेटी के अध्यक्ष मोहम्मद अहमदुर रहीम, सैयद मोबिन मजहर भाई आदि मान्यवर उपस्थित थे। अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार Nagpur के सदस्यों के समूह ने भारत गौरव राष्ट्र संत आचार्य श्री पुलक सागर जी गुरुदेव से महाराष्ट्र के पालघर जिले उपलाट स्थित जिन शरणम तीर्थधाम में दर्शन कर आशीर्वाद प्राप्त किया। मार्गदर्शन करते हुए आचार्य श्री पुलक सागर जी गुरुदेव ने कहा, युवाओं को मंचों से जोड़ना पड़ेगा। पेपरलेस कार्य करने की आवश्यकता बढ़ गई है। डिजिटल उपकरण एवं सोशल मीडिया से जुड़ने का ये उपयुक्त समय है। ई पुलक वाणी के माध्यम से देश के समाज के लोग हमारे साथ जुड़ेंगे। विवाह समारोह के संबंध जुड़ने में कठिनाई आती है। डिजिटल रूप से जुड़कर एक दूसरे से परिचय करने का प्रयास किया जाएगा। पुलक मंच के सदस्यों को छोटे छोटे उद्योग व्यापार से जोड़ने का प्रयास जारी है। युवाओं का सदस्यता अभियान पूरे देश में चलाना है। जो मंच चल रहे हैं उनके साथ युवाओं को जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। मंच को आज के युग के अनुसार बदलने का हम प्रयास करेंगे। हमारा मंच 25 वर्ष पुराना है। दिल्ली में इसका शुभारंभ हुआ था। संपर्क रहता है तो संबंध रहते हैं, संपर्क नहीं रहता तो संबंध खत्म हो जाते हैं। इस आशय के विचार आचार्य श्री पुलक सागर जी गुरुदेव ने व्यक्त किए। उत्तराखंड कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष अविनाश पांडे ने उत्तराखंड में 40% महिलाओं को उम्मीदवार बनाने का फॉर्मूला अपनाने के संकेत दिए। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि उत्तराखंड कांग्रेस को इसके लिए अनुमोदन करना होगा, तभी आगे इस पर विचार हो सकता है। पांडे ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात को लेकर उत्तर प्रदेश की तर्ज पर उत्तराखंड में 40% महिला उम्मीदवार बनाने को लेकर कहा कि ये प्रदेश कांग्रेस पर निर्भर करता है। फिर भी हमारी कोशिश अच्छे युवा महिलाओं को अधिक से अधिक उम्मीदवार बनाने की रहेगी। पार्टी प्रदेश में कड़ी मेहनत के साथ चुनाव में जाएगी। भाजपा सरकार का प्रदर्शन बेहद खराब है। लोगों को कांग्रेस की पुरानी सरकार के कामकाज याद आने लगे हैं। वहां कांग्रेस की सरकार बननी तय है। पार्टी के सर्वे को लेकर पांडे ने कहा कि उत्तराखंड में उम्मीदवार चयन प्रक्रिया शुरू हो गई है। सोनिया गांधी को इसकी जानकारी दी गई है, साथ ही उनसे मार्गदर्शन भी मांगा गया है। सच्चो सतरामदास सेवा मिशन जरीपटका की ओर से येरला स्थित सुखराम धाम, शिवाजी पार्क महाजनवाड़ी स्थित हनुमान मंदिर में निःशुल्क स्वास्थ्य एवं वैक्सीन शिविर का आयोजन किया गया।
स्वास्थ्य शिविर में 930 लोगों की स्वास्थ्य की जांच की गई। शिविर में वैक्सीन के साथ निःशुल्क दवाइयां भी वितरित की गई। अपने मार्गदर्शन में डॉक्टर राम थारवानी ने कहा कि नागरिक अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहे। सुरक्षित अंतराल के साथ साथ प्रशासन द्वारा जारी नियमों का पालन करने पर बीमारियों से दूर रहा जा सकता है। लापरवाही के चलते काफी तकलीफों का सामना करना पड़ता है। मौजूदा हालात में विशेष सावधानी बरते एवं सतर्कता के साथ अपना व अपने परिवार का ख्याल रखें। सेवा कर्म दान धर्म पर अमल करते हुए मिशन की ओर से वर्षों से शिविर का निःशुल्क आयोजन किया जा रहा है। शिविर में डॉक्टर थारवानी के साथ डॉक्टर अशोक झंबानी, डॉक्टर नील सेवानी ने अपनी सेवाएं प्रदान की। आशा मेडिकोज, भारत एजेंसी, सनाया, अमित थारवानी की ओर से दवाइयों की सेवा दी गई। प्रदीप बालानी, पूजा समर्थ, मोरियानी, रक्षदा, कोमल, पूनम, सुनीता, महक थदानी ने सेवा कार्य में सहयोग कर आयोजन को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। सामाजिक जीवन विकास बहुउद्देशीय संस्था के तत्वावधान में कैंसर जागरूकता एवं निःशुल्क कैंसर जांच शिविर का भव्य आयोजन जयताला स्थित एकात्मता नगर में किया गया। शिविर का उद्घाटन नगर सेवक प्रफुल्ल गुर्धे पाटिल ने किया एवं उन्होंने कैंसर से बचाव हेतु आवश्यक बातों पर अमल करने की अपील की। उन्होंने म्यूर मेमोरियल हॉस्पिटल स्थित सेंटर पर जांच करवाने की सलाह दी। कैंसर के क्षेत्र में निरंतर सेवारत इंडियन कैंसर सोसाइटी के सचिव डॉक्टर मनमोहन राठी के मार्गदर्शन में समुचित सेवाएं दी गई। शिविर को जबरदस्त प्रतिसाद मिला एवं बड़ी तादाद में नागरिकों ने जांच कराई। शिविर का आयोजन डॉक्टर इंगले ने किया एवं अरुणोदय सहकारी संस्था की सहभागिता रही। अपने संबोधन में डॉक्टर राठी ने कैंसर के खतरों से आगाह किया एवं सतर्क रहने की सलाह दी। आयोजन में समाजसेवी अरुण भाऊ पाटपासे, अर्जुन राव सोनोने, रमेश राव खड़से, गणेश राव वर्धे, विजय वानखेड़े, शेषराव खोबरागड़े, भीमराव चौहान, डॉक्टर विश्वनाथ मानेकर आदि का विशेष योगदान रहा। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र नागपुर के संयुक्त तत्वावधान में रविवार शाम 6 बजे साइंटिफिक सभागृह लक्ष्मीनगर नागपुर में इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम का उद्घाटन नगर सेविका प्रगति पाटिल, संपादक गजानन निमदेव, दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र नागपुर के कार्यक्रम अधिकारी शशांक दंडे एवं एलिट रोटरी क्लब के शुभंकर पाटिल द्वारा दीप प्रज्वलन कर किया गया। इसके पश्चात प्रगति पाटिल ने कार्यक्रम के आयोजन हेतु आयोजकों के प्रति आभार प्रकट कर उनका अभिनंदन किया और सहभागी कलाकारों को आशीर्वाद दिया। इस कार्यक्रम का प्रारंभ उज्जैन से नियंत्रित मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध नृत्यांगना डॉक्टर खुशबू पांचाल द्वारा कथक नृत्य की दी गई। उन्होंने अपनी प्रस्तुति का प्रारंभ श्री गणेश स्तुति से किया। इसके पश्चात उन्होंने श्री कृष्ण पर आधारित माखन चोर, शिव पर आधारित ध्रुपद की मंत्रमुग्ध कर देने वाली प्रस्तुति दी। उन्होंने अपनी कथक प्रस्तुति का समापन त्रिताल में तराना की सुंदर प्रस्तुति से किया। कार्यक्रम की द्वितीय प्रस्तुति सुप्रसिद्ध कलाकार एवं कोरियोग्राफर माटखोलकर एवं समूह द्वारा भरतनाट्यम की दी गई। इन्होंने अपनी प्रस्तुति का प्रारंभ राग सरस्वती और ताल आदि से किया।
महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में 9वें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर की 400वीं जयंती वर्ष के अवसर पर गुरु तेग बहादुर जी की वाणी का संदेश विषय पर राष्ट्रीय संगोष्ठी आयोजित की गई। इस अवसर पर हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलाधिपति प्रोफेसर हरमेंद्र सिंह बेदी ने कहा कि गुरु तेग बहादुर ने गुरु नानक की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए अहिंसा परमो धर्म को व्यवहारिक स्वरूप दिया। उनकी वाणी ने एशिया के देशों में चेतना जगाने का काम किया। उनको याद करना भारतीय चिंतन परंपरा और संस्कृति से जुड़ना है। प्रोफेसर बेदी गुरुवार को गालिब सभागार तुलसी भवन में आयोजित संगोष्ठी में बतौर मुख्य वक्ता के तौर पर संबोधित कर रहे थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। प्रोफेसर बेदी ने कहा कि गुरु तेग बहादुर जी ने समाज को भयमुक्त करने का संदेश अपनी वाणी से दिया। उन्होंने धर्मांतरण को समाप्त करने में क्रांतिकारी भूमिका निभाई। गुरु तेग बहादुर जी का अध्ययन, उनका बलिदान, उनकी वाणी का मूल सरोकार आज के एशिया के देशों में अध्ययन के केंद्रों में है। उन्होंने निर्भय और निर्वैर होकर पूरे आवाम के लिए एकता और अखंडता का संदेश दिया। महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था Nagpur अंतर्गत Central India Group of Institution में महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड के नवनियुक्त अध्यक्ष विधायक वजाहत मिर्जा का सत्कार पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद के हाथों किया गया। इस कार्यक्रम में ऑक्सीजन मैन प्यारे खान, आशमी ट्रैवल्स निर्देशक आदि उपस्थित थे। डॉक्टर अनीस अहमद ने अपने भाषण में कहा, ताजबाग दरगाह ट्रस्ट के अध्यक्ष ऑक्सीजन मैन ने पिछले कोविड महामारी के समय जरूरतमंद को ऑक्सीजन सुविधा देकर सैकड़ों लोगों की जान बचाई। उन्होंने अपने भाषण में वजाहत मिर्जा को बधाई देते हुए कहा कि विदर्भ के लोगों के लिए गर्व की बात है कि वजाहत मिर्जा वक्फ संस्था की सुरक्षा तथा प्रतिष्ठा बढ़ाएंगे। वक्फ संस्था के जमीन पर अतिक्रमण करके उसका गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, इस पर रोक लगाना बेहद जरूरी है। वजाहत मिर्जा ने डॉक्टर अनीस अहमद को आशा दिलाई कि वक्फ संस्था सही दिशा में काम करेगी और गलत चीजों को सुधारने की कोशिश करेगी। आपसे प्रेरणा लेकर मैं इस मुकाम पर पहुंचा हूं। इस मौके का सही इस्तेमाल कर संस्था विकास की ओर ले जाने का काम करूंगा। इस आशय के विचार विधायक मिर्जा ने व्यक्त किए। रायसोनी समूह के SGR knowledge foundation द्वारा आयोजित ऑरेंज सिटी लिटरेचर फेस्ट का समापन हुआ। आखिरी दिन विभिन्न क्षेत्रों से आए नामी वक्ताओं, लेखकों और सामाजिक क्षेत्रों की विभूतियों ने श्रोताओं पर अपनी छाप छोड़ी। एक्टर और ब्रांड स्ट्रेटेजिस्ट भारत दाभोलकर ने अमूल के साथ काम करने का अनुभव साझा किया। अमूल गर्ल का चुनाव का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि संक्षिप्त रहो, यादगार रहो और गेम चेंजर बनो। उन्होंने कहा कि पहले के और अभी के विज्ञापन के तरीके में काफी परिवर्तन हुआ है। पहले जो काम 4 मिनट में होता था उसे अब 30 सेकंड लगते हैं। उत्पाद विज्ञापन का केंद्र बिंदु होना चाहिए। विज्ञापन जितना सरल होगा उतना ही प्रभावी होगा। लेखिका मिनाई वैद ने देश में मानसिक बीमारी के कारणों को उजागर किया।
आत्महत्या के कारण और परामर्श की आवश्यकता को भी उन्होंने विस्तार से समझाया। गौरव टेकरीवाल ने अपने सत्र के दौरान देश के 15 गणितज्ञ के कार्य का जिक्र करते हुए देश का नाम गणित विषय में कैसे विश्व स्तर पर पहुंचाया जाए ये समझाया। महिला सशक्तिकरण विषय पर पैनल चर्चा में कावेरी बामझाई, नंदिता पुरी, मीनाई वैद्य और हर्षाली सिंह कौल ने सक्रिय रूप से भाग लिया। वैसे तो साहित्य से मेरा नजदीक का रिश्ता है, इसलिए मैं मन की नहीं सच्ची बात करूंगा। ये बात प्रसिद्ध अभिनेता व पूर्व सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने रायसोनी समूह द्वारा आयोजित ऑरेंज सिटी लिटरेचर फेस्टिवल के उद्घाटन अवसर पर प्रमुख अतिथि के रूप में कही। उन्होंने कहा कि वर्तमान दौर फेक न्यूज का है, लोगों को अच्छा साहित्य पढ़ना चाहिए। अपने आत्मचरित्र एनीथिंग बट खामोश का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि ये पुस्तक लोगों को अच्छा संदेश देगी, उनको प्रेरित करेगी। अच्छे साहित्य से नाता जोड़ने का सुझाव देते हुए उन्होंने कहा कि साहित्य समाज का आईना होता है। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय जरीपटका Nagpur की राष्ट्रीय सेवा योजना की छात्रों ने एडॉप्ट एक कॉलेज वेबिनार में शामिल होकर वीगन बनने का संकल्प लिया। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय की राष्ट्रीय सेवा योजना एवं वीगन के संयुक्त तत्वावधान में ऑनलाइन वेबिनार का आयोजन किया गया। कॉलेज के छात्र वीगन आउटरीच द्वारा आयोजित एडॉप्ट ए कॉलेज वेबिनार में शामिल हुए। 158 छात्रों ने लाइव इवेंट में भाग लिया और स्वास्थ्य, जानवरों और पर्यावरण पर आहार के प्रभाव के बारे में सीखा। एनएसएस कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर तनुजा राजपूत द्वारा कार्यक्रम का संचालन किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। वीगन आउटरीच के प्रतिनिधि आस्था जैन उपस्थित थी। एक घंटे के लाइव सेशन में आउटरीच कोऑर्डिनेटर ने वीगन आहार के महत्व और इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में बताया। उन्होंने छात्राओं को पर्यावरण पर और डेयरी के प्रभाव के बारे में भी शिक्षित किया। हम वीगन आउटरीच टीम और कुंतल जोशीर के आभारी है कि उन्होंने हमारा ज्ञानवर्धन किया। इस वेबिनार में बड़ी संख्या में छात्राएं, शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मचारी उपस्थित थे। वेबिनार के दौरान छात्रों ने अपने पशु उत्पाद की खपत को कम करके जानवरों और पर्यावरण की मदद करने का संकल्प लिया। Nagpur महानगर पालिका द्वारा संचालित बोधिस्थ बेघर निवारा में समाज सेवक महात्मा फुले की पुण्यतिथि मनाई गई। कार्यक्रम में परमात्मा एक शिक्षण संस्था के अध्यक्ष भास्कर पराते और फील गुड फाउंडेशन के संचालक निकेश अंबादे के नेतृत्व में विशेष कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में प्रथम महापुरुष महात्मा ज्योतिबा फुले को माल्यार्पण किया गया। बाद में संस्था अध्यक्ष भास्कर पर उन्होंने उपस्थित लोगों को मार्गदर्शन किया और कहा कि अगर देश में अंधश्रद्धा का नाश करना है तो बहुत गहराई से महात्मा फुले के विचारों का आकलन करने की जरूरत है। इस कार्यक्रम में फील गुड फाउंडेशन के संचालक नितेश अंबादे ने भी मार्गदर्शन किया। बाद में सभी बेघर निवारक के नागरिकों को ब्लैंकेट, मोचा, कानपट्टी का भी वितरण फील गुड द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुख तौर पर उपस्थित परमात्मा एक संस्था के अध्यक्ष भास्कर पराते, फिलगुड के संचालक निकेश अंबादे, सुबोध साखरे, आशीष चौधरी, यश पांडे, व्यवस्थापक अतुल धर्मागर, अनिकेत गर्जमार, शुभम अंबादे, सिमरन शेख, मनोज सोनी, अंकित गर्जमार, इंदुरकर, लक्ष्मीकांत अंडरसारे, नितेश मांडवकर उपस्थित थे। बाद में संस्था द्वारा फील गुड और गगन भरारी बहुउद्देशीय संस्था का आभार जताया गया और कार्यक्रम कोरोना नियमों का पालन करते हुए संपन्न हुआ। जनजागरण अभियान ब्लॉक 1 प्रभाग 21 में शहर अध्यक्ष विकास ठाकरे व विधायक अभिजीत वंजारी के आदेशानुसार व ब्लॉक अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे के नेतृत्व में और अल्पसंख्यक सेल अध्यक्ष इरशाद अली की उपस्थिति में जनजागरण अभियान पद यात्रा और महंगाई के खिलाफ जन आक्रोश पत्रक वाटप किया गया। इसकी शुरुआत नारायणपेट खैरीपुरा चौक से हुई। साथ में देशमुख गुरुजी, विक्रम कदम, रामचंद्र दंडारे, शहर उपाध्यक्ष निर्मला बोरकर, कुंदा हरडे, सुरेंद्र मेश्राम, महिला अध्यक्ष अर्चना सीडाम, वार्ड अध्यक्ष सुनीता कोचे, डॉक्टर सतीश पारख, सचिव मनोज नौकरकर, महासचिव मनीष उमरेडकर, चंदा राउत, सुरेश भोयर, अनिल बारापात्रे, राजेश खानोरकर, दुर्गेश प्रधान, बदामीलाल जैन, धनराज रामटेककर, विलास पौनीकर, मनीष ठाकरे, राजू वाघ, कमलाकर माकोड़े, महेश पात्रे, दिलीप कापसे, मंथन ठाकरे, चोखीलाल रंगारी, नंदकिशोर कोचे, महादेव धकाते, सुमन सुरवाड़े, अनुसया मोहबे, मीरा रंगारी, पंचफुला भगत आदि उपस्थित थे। देश भर के विभिन्न क्षेत्रों में 43 करोड़ से अधिक असंगठित श्रमिक काम कर रहे हैं। सरकारी योजनाओं से कोई सुविधा या लाभ नहीं मिलने से उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो रही है। केंद्र सरकार को इन उपेक्षित श्रमिकों के लिए कानून बनाना चाहिए और उन्हें सामाजिक सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए। उक्त मांग Nagpur में असंगठित श्रमिकों की बैठक में भारतीय ट्रेड यूनियनों के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष असंगठित श्रम क्षेत्र नई दिल्ली के प्रभारी जयंती लाल ने की। भारतीय ट्रेड यूनियन परिसंघ के विदर्भ क्षेत्र की ओर से सीताबर्डी के झांसी रानी चौक स्थित सेवा सदन स्कूल सभागार में एक दिवसीय श्रमिक सभा का आयोजन किया गया। इसी बैठक में वे बोल रहे थे। जयंती लाल ने कहा कि हमारी मुख्य मांग असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों, नौकरानियों, सुरक्षा गार्डों और रेहड़ी पटरी वालों समेत सभी कामगारों को सुरक्षा मुहैया कराना है। इसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं। इन श्रमिकों के जीवन स्तर को ऊपर उठाने के साथ साथ उन्हें वृद्धावस्था में खुश रहने के लिए पेंशन, बीमा और चिकित्सा देखभाल जैसी सुविधाएं प्राप्त करने की आवश्यकता है। इसलिए उन्होंने उपस्थित कार्यकर्ताओं से अपील की है कि वे एकजुट होकर अपने न्याय के अधिकार के लिए तुरंत पंजीकरण कराएं। JICA institute of creative arts JICA Nagpur द्वारा आयोजित 3 दिवसीय एनिमेशन वर्कशॉप का सफल समापन हो गया है। सिने अभिनेत्री अमीषा पटेल और मराठी अभिनेत्री पूजा सावंत ने कार्यशाला का दौरा किया और छात्रों से बात की। इस कार्यशाला में 3 दिवसीय चित्रकला प्रतियोगिता, विभिन्न पोशाक प्रतियोगिताएं, छात्रों द्वारा बनाई गई कला के कार्यों की प्रदर्शनी आदि का आयोजन किया गया।
कार्यशाला के अंतिम दिन जाने माने आवाज कलाकार संकेत म्हात्रे ने छात्रों का मार्गदर्शन किया और छात्रों के बीच पुरस्कार वितरित किए। राज्य पशुपालन, डेयरी विकास और खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने विदाई समारोह में उपस्थित सभी छात्रों का मार्गदर्शन किया। उन्होंने कहा कि निकट भविष्य में नागपुर शहर का नाम एनिमेशन के छात्र में गर्व के साथ लिया जाएगा। जीका के निदेशक डॉक्टर पूर्णिमा केदार चिंचमलतपुरे ने अगली बार एक बड़ी कार्यशाला आयोजित करने की इच्छा व्यक्त की। इस कार्यशाला की सफलता के लिए मंगेश फालके, संजय मिश्रा, वैभव करमारकर, हर्षल ढोके, सौरभ चौधरी, यामिनी गवली, सांची प्रजापति, गायत्री गिरकर और कार्तिक सावरकर ने कड़ी मेहनत की। महाराष्ट्र राज्य मछुआरा संघर्ष कार्य समिति महाराष्ट्र के अध्यक्ष प्रकाश लोणारे के नेतृत्व वाली समिति के महत्वपूर्ण पदाधिकारी सलाहकार प्रोफेसर एकनाथ काटकर तथा कोषाध्यक्ष नंदूजी नगरे सहित सभी सहयोगियों के प्रयासों को अंततः सफलता मिली है और सरकार ने तालाबों के ठेकों की अवधि में आगामी 3 माह के लिए बढ़ोतरी की है। साथ ही जल्द ही तालाब ठेका माफी की प्रक्रिया भी प्रस्तावित है। जल्द ही तालाब ठेका माफी भी हो जाएगी। ये जानकारी महाराष्ट्र राज्य मछुआरा संघर्ष कार्य समिति एवं भोई समाज क्रांति दल के जिलाध्यक्ष अमोल बावने ने दी। कोविड को लेकर मौजूदा स्थिति को देखते हुए जिला कलेक्टर आर विमला ने रविवार को नए आदेश जारी किए हैं। आदेश में कहा गया है कि संपूर्ण टीकाकरण किए बिना बगैर टिकट अथवा टिकट लेकर आयोजित किए जाने वाले कार्यक्रमों में शामिल होना अब संभव नहीं होगा। इसी प्रकार मॉल से बाजारों में मौजूद प्रतिष्ठानों के मालिकों को उनके यहाँ आने वाले ग्राहकों को कोरोना संबंधी शर्तों व नियमों का पालन करवाना अनिवार्य होगा। सार्वजनिक परिवहन प्रणाली में भी अब दोनों टीके लगवाने वालों को ही यात्रा की अनुमति होगी। विदेशों से नागपुर जिले में आने वाले सभी यात्रियों का प्रवेश के लिए संपूर्ण टीकाकरण यानी वैक्सीन के दोनों डोज लेना आवश्यक होगा। सिनेमागृह अथवा बंद स्वरूप के हॉल में आयोजित किए जाने वाले कार्यक्रमों के लिए हॉल की क्षमता के 50% दर्शकों को ही अनुमति होगी। 1000 से अधिक भीड़ वाले कार्यक्रम के संबंध में प्रशासन को सूचना देनी होगी। इस संबंध में नियमों का पालन नहीं करने वालों पर 500 रुपए से लेकर 10,000 रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। जिला प्रशासन के अनुसार दक्षिण अफ्रीका में कोविड वायरस का एक नया स्ट्रेन पाया गया है, अतः नियमों का कड़ाई से पालन करना बहुत जरूरी है। राज्य में होने जा रहे विधान परिषद चुनाव में 6 में से 4 सीटों पर निर्विरोध चुनाव होंगे, लेकिन नागपुर और अकोला निर्वाचन क्षेत्रों में चुनावी घमासान होने के संकेत साफ नजर आ रहे हैं। कांग्रेस द्वारा पूर्व भारतीय जनता पार्टी के नेता को शामिल कर उम्मीदवार बनाने से भाजपा हाईकमान और अधिक सतर्क हो गई है। भाजपा नेताओं ने हॉर्स ट्रेडिंग के मंडराते खतरे के मद्देनजर कई पार्षदों को गोवा भेज दिया है। नागपुर स्थानीय निकाय विधान परिषद चुनाव पर सभी की निगाहें टिकी है। भाजपा ने पूर्व ऊर्जा मंत्री तथा जिले के पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले को मैदान में उतारा है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस ने हाल ही में कांग्रेस में शामिल हुए पूर्व भाजपा नेता डॉक्टर रविंद्र उर्फ छोटू भोयर को अपना उम्मीदवार बनाया है। इस सियासी समीकरण के चलते हॉर्स ट्रेडिंग के जरिए भाजपा पार्षदों का पार्टी छोड़कर जाने का खतरा मंडरा रहा है।
भाजपा हाईकमान ने चुनाव संपन्न होने तक पार्टी के पार्षदों को बाहर भेज दिया है ताकि आगामी चुनावों में वोट न बटे। रविवार देर रात को अधिकतर भाजपा पार्षदों को गोवा भेज दिया गया। पार्षदगण रात में ही नागपुर हवाई अड्डे से गोवा के लिए रवाना हो गए।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।